Good morning students, welcome to Study Centre with Devrishi Bhardwaj. Students, आज हम बात कर रहे हैं आपके new chapter carbon and its compound से, जानेंगे इसके इंट्रोडक्शन को and how carbon attain noble gas configuration. तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले द इंट्रोडक्शन ऑफ carbon. देखो, the car the element carbon is non metal, ये नॉन मेटल होता है। इट्स सिंबल इज सी, जिसको हम कैपिटल सी से रिप्रेजेंट करते हैं। Carbon is versatile element. The percentage of carbon present in earth crust in form of minerals is 0.02%। जो ये एक वर्सेटाइल एलिमेंट है और जो अर्थ की क्रस्ट होती है ये उसमें मिनरल्स की फॉर्म में पाया जाता है और इसकी जो परसेंट होती है अर्थ की क्रस्ट के अंदर वो 0.02% रहती है। एंड इन एटमॉस्फेयर और वायुमंडल में H C O two carbon dioxide gas होती है, इस प्रकार की फॉर्म में पाया जाता है और इसकी परसेंट 0.03% रहती है एटमॉस्फेयर के अंदर। All the living things, plants and animals are made up of carbon based compounds. जितने भी एलिमेंट्स हैं, लिविंग थिंग्स हैं, प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, ये सब carbon बेस्ड compounds से मिलकर बने होते हैं। Carbon always form covalent bond, ये हमेशा covalent bond फॉर्म करते हैं। देखो बॉन्ड होते हैं टू टाइप्स के, एक तो covalent bond और दूसरा होते हैं ionic bonds. तो ये कोवेलेंट कंपाउंड्स होते हैं, covalent bond को फॉर्म करते हैं। The atomic number of carbon is 6। जो carbon का एटॉमिक नंबर होता है वो 6 होता है। तो इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या रहेगा, सबसे अंदर वाली क्लास में 2 इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, तो 2, फिर कितने बचे 6 में से बस 4 ही बचे। ठीक है, मैं एक बार बता देता हूँ, इससे पहले मैं बता चुका हूँ आपको कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे करते हैं। इसके लिए जो फॉर्मूला रहता है वो रहता है टू एन स्क्वायर। ठीक है, तो देखो एन की जगह हम 1 रखेंगे तो 1 स्क्वायर मल्टीप्लाई 2 तो कितना आएगा 2। सेकंड क्लास के लिए इलेक्ट्रॉन्स निकालना है तो एन की जगह हम रखेंगे 2, सेकंड के लिए 2, 2 स्क्वायर मल्टीप्लाई 2 तो कितना आ गया 8। अगर हमको थर्ड का निकालना होता तो 3 का स्क्वायर 9, 9 टू ज़ा 18, तो 2 फिर 8 फिर 18, इस प्रकार से ये आते हैं। ये मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं किसी भी क्लास में। तो अब क्या है कि इसके पास तो देखो सबसे पहले हम अंदर वाली क्लास को पूरा करेंगे 2, फिर हम पूरा करेंगे सेकंड क्लास को, तो इसके पास कितने बचे 4 ही बचे, तो हम 4 लिख देंगे। मैक्सिमम 8 आ सकते हैं सेकंड क्लास में, लेकिन उससे कम भी आ सकते हैं। अगर कम है तो कम ही आएंगे, ज़्यादा तो नहीं आ सकते, लेकिन 8 से ज़्यादा नहीं आ सकते। और एक और ध्यान रखना है कि बाहर वाली क्लास में कभी भी 8 से ज़्यादा नहीं हो सकते। ठीक है, और कोई भी एलिमेंट ये चाहता है कि उसके बाहर वाली क्लास में 8 इलेक्ट्रॉन्स पूरे हो जाएं, क्योंकि 8 को कंप्लीट माना जाता है। लेकिन हाइड्रोजन ऐसा एलिमेंट है जो बाहर वाली क्लास में 2 इलेक्ट्रॉन्स चाहता है, क्योंकि वो 2 पर भी कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं how carbon attain noble gas configuration. ये नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को कैसे अटेन करते हैं, कैसे अचीव करते हैं। देखो carbon is tetravalent. अभी हमने एग्जांपल क्या देखा carbon का कि बाहर वाली क्लास में फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो अब हमको ध्यान रखना है बाहर वाली क्लास के इलेक्ट्रॉन्स को, ये मेन इसमें जरूरत पड़ने वाली है। इसी कारण से इसको क्या बोलते हैं, टेट्रावेलेंट, ठीक है, क्योंकि इसके बाहर वाली क्लास में फोर इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं। It does not form ionic bond, ये ionic bond फॉर्म नहीं करता है। ionic bond कैसे फॉर्म होते हैं, देखो ionic bond फॉर्म करने के लिए या तो इलेक्ट्रॉन्स को हमको लूज करना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन्स को खोना पड़ेगा, या इलेक्ट्रॉन्स को गेन करना पड़ेगा। तो it does not form ionic bond either by losing four electrons, या मतलब अगर लॉस करेगा ये इलेक्ट्रॉन्स को तो सी फोर पॉजिटिव, ये ऐसा भी नहीं कर सक करता है, और बाय गेनिंग फोर इलेक्ट्रॉन्स मतलब सी फोर नेगेटिव चार्ज, ये ऐसा भी नहीं करता है। ना तो इलेक्ट्रॉन्स को लॉस करता है, फोर इलेक्ट्रॉन्स को लॉस कर पाता है, और ना ही ये फोर इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर पाता है, ठीक है। तो इसके ऊपर क्या है, ये टेट्रावेलेंट होता है और ये ionic bond को फॉर्म नहीं करता है। तो it is difficult, तो क्या होगा, it is difficult to hold four extra electrons and would require large amount of energy to remove four electrons. अब इसको ऐसा जब ये रिमूव नहीं कर पा रहा, तो लेकिन क्या है, इसके बाहर वाले क्लास में फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं, उनको होल्ड करने के लिए बहुत अधिक एनर्जी की आवश्यकता होती है, लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी, और उनको रिमूव करने के लिए बहुत अधिक एनर्जी की आवश्यकता होती है। मतलब ना तो ये उनको होल्ड कर पा रहा है और ना ही उनको ये रिमूव कर पा रहा है। तो ये क्या करता है, so carbon can form bond by sharing of its electrons. तो ये एक नया काम करता है कि इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करता है, ठीक है, with the electrons of other carbon atom, किसी दूसरे carbon एटम के साथ, या फिर विद अदर एलिमेंट, या फिर किसी और एलिमेंट के साथ। मतलब ये क्या काम करेगा, ये इलेक्ट्रॉन्स को ना तो लॉस करेगा, लूज करेगा, और ना ही उनको गेन करेगा, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करेगा, उनकी साझेदारी करेगा किसी दूसरे carbon एटम के साथ या फिर किसी और एलिमेंट के साथ, and attain noble gas gas configuration. और इस प्रकार से क्या हो जाएगा, ये नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को अटेन कर लेगा, उसको अचीव कर लेगा। The atoms of other elements like hydrogen, oxygen and nitrogen, chlorine also form bonds by sharing of electrons. जो एटम्स होते हैं अदर एलिमेंट्स के, जैसे carbon के अलावा अगर अदर एलिमेंट्स की बात करते हैं, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, क्लोरीन है, ये ऑल्सो फॉर्म, ये भी क्या करते हैं, बॉन्ड्स बनाते हैं बाय शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। ये भी इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करके बॉन्ड बना, बनाते हैं, ठीक है। The bond formed by sharing of electrons between same और different atoms is covalent bond. इसी को हम covalent bond कहते हैं। मतलब अगर इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करने पर जो बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, चाहे वो एक जैसे एलिमेंट्स के बीच में हो रहा है या अलग-अलग एलिमेंट्स, अलग-अलग एटम्स के बीच में हो रहा है, अलग-अलग टाइप के एटम्स के बीच में, तो इस प्रकार से इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करके जो बॉन्ड बनता है उसी को हम covalent bond कहते हैं।
जैसे एग्जाम्पल लेते हैं हाइड्रोजन गैस का। तो हाइड्रोजन गैस में हाइड्रोजन के दो एटम होते हैं H2। अब हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन रहता है। अब ये दोनों एक जैसे ही एलिमेंट हैं, हाइड्रोजन हाइड्रोजन। तो देखो ये क्या काम करेंगे, मैंने बताया था कि हाइड्रोजन अगर बाहर वाली क्लास में टू इलेक्ट्रॉन्स पूरा कर ले तो वो कंप्लीट माना जाता है। तो देखो दोनों ने क्या किया, वन वन इलेक्ट्रॉन्स को शेयर किया। तो अब देखो दोनों के पास दो दो इलेक्ट्रॉन्स हो गए। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि हाइड्रोजन गैस में हाइड्रोजन एटम्स के बीच में क्या रहता है, सिंगल बॉन्डिंग रहती है। तो देखो नीचे दिखाया गया है एच सिंगल बॉन्ड का सिंबल है ये, नीचे जो लाइन खींची हुई है H single bond between hydrogen atoms, दोनों ने क्योंकि एक एक इलेक्ट्रॉन्स को ही शेयर किया है। अब बात करते हैं ऑक्सीजन गैस की। तो देखो ऑक्सीजन के पास टोटल होते हैं एट इलेक्ट्रॉन्स, मतलब टू कॉमा सिक्स लिखेंगे। तो बाहर वाली क्लास में के ही इलेक्ट्रॉन्स हमको लिखने हैं। अब इसमें भी सिक्स लिख दिए, इसमें भी सिक्स लिख दिए। अब इनके पास दो इलेक्ट्रॉन्स की कमी है एट कंप्लीट करने के लिए, तो ये दो दो इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर लेंगे, तो टोटल एट एट हो गए दोनों के पास, ठीक है। तो हम कह सकते हैं दोनों ने दो दो इलेक्ट्रॉन शेयर किए हैं, तो इनके बीच में double bonding, O double bond O. ऐसे ही नाइट्रोजन गैस, इसके पास टोटल सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो हम लिखेंगे टू कॉमा फाइव। अब फाइव है बाहर वाली क्लास में, तो मतलब तीन तीन इलेक्ट्रॉन्स को ये शेयर करेंगे, तभी एट होंगे कंप्लीट। अब देखो दोनों के पास एट एट इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो हम कह सकते हैं नाइट्रोजन गैस में अगर उनके एटम्स के बीच की बात करें तो उनके एटम्स के बीच में ट्रिपल बॉन्डिंग रहती है। अब जो बॉन्डिंग हो सकती है, जो covalent bond के अंदर बात कर रहा हूँ, जो बॉन्डिंग हो सकती है वो उसमें केवल सिंगल बॉन्डिंग, डबल बॉन्डिंग या ट्रिपल बॉन्डिंग यही हो सकती है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती। और सबसे स्ट्रांग मानी जाती है सिंगल बॉन्डिंग, उसके बाद डबल बॉन्डिंग थोड़ी कमजोर और ट्रिपल बॉन्डिंग और भी कमजोर मानी जाती है। अब बात करते हैं इसके अलावा देखो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, मतलब H two O, water molecule है ये एच टू ओ, उसके बीच की। देखो हाइड्रोजन के पास वन इलेक्ट्रॉन है, ऑक्सीजन के पास बार बार क्लास में सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हैं, और यहाँ पर फिर से हाइड्रोजन के पास वन इलेक्ट्रॉन। तो क्या करेगा, इसको वन इलेक्ट्रॉन की जरूरत है दोनों हाइड्रोजन को, और ऑक्सीजन को दो की, तो यहाँ पर एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेगा और यहाँ पर भी एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेगा। तो ऐसा करने से ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा मिल गए और इनके इनको one one electron share extra मिल गया, तो मतलब सबके इलेक्ट्रॉन्स पूरे हो गए। तो H single bond O single bond H, ठीक है। अब जानते हैं physical properties of covalent compounds. जो covalent compounds हैं इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं। तो covalent compounds have low melting and boiling points as they have weak intermolecular force. जो covalent compounds होते हैं उनके मेल्टिंग पॉइंट्स और बॉइलिंग पॉइंट दोनों ही कमजोर कम रहते हैं। जैसे अगर हम उनको हम फ्रिज कर दें, जमा दें, तो वो क्या होंगे, जल्दी ही मेल्ट हो जाएंगे अगर उनको ऐसे रखेंगे तो। इसके अलावा अगर हम इनको बॉईल करना स्टार्ट करें तो जल्दी से गैस की फॉर्म में आ जाएंगे। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इनके जो इंटरमोलिकुलर फोर्स रहती है वो कमज़ोर रहती है, क्योंकि बॉन्डिंग, बॉन्डिंग के बाद इंटरमोलिकुलर फोर्स कमज़ोर रहती है और सिंगल बॉन्ड की तो भी स्ट्रांग रहती है, डबल बॉन्डिंग की और कमज़ोर रहती है, ट्रिपल बॉन्डिंग की और भी अधिक कमज़ोर हो जाती है। ठीक है, इसके अलावा they are generally poor conductor of electricity as electrons are shared between atoms and no charge particles are formed. ये इलेक्ट्रिसिटी के पुअर कंडक्टर होते हैं because ये इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करते हैं, तो इससे उनके बाहर वाली क्लास में इलेक्ट्रॉन्स पूरे हो जाते हैं। इलेक्ट्रॉन्स मतलब फ्री नहीं रहते, जब पूरे हो जाते हैं तो वो फ्री स्टेट में नहीं रहते, वो अब कहीं और नहीं जाना चाहते। और इलेक्ट्रिसिटी जो फ्लो होती है वो इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो होने से ही फ्लो होती है, इलेक्ट्रॉन्स के एक जगह से दूसरी जगह जाने पर ही वो फ्लो होती है इलेक्ट्रिसिटी। तो इनके इलेक्ट्रॉन्स जब फिक्स हो जाते हैं वो नहीं जाते, तो इससे क्या होगा, ये पुअर कंडक्टर माने जाते हैं। अगर हम इसके अलावा बात करते हैं आयनिक कंपाउंड्स की, तो उनमें क्या रहता है, चार्ज रहता है, पॉजिटिव चार्ज या नेगेटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन्स के लॉस होने से या इलेक्ट्रॉन के गेन होने से, तो वहाँ पर वो इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर माने जाते हैं। तो ये पुअर कंडक्टर होते हैं covalent compounds. So I hope समझ में आ गया होगा carbon and its compounds क्या होते हैं और इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या हैं। इसके अलावा वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को कैसे अचीव करते हैं। So thank you.